कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों। क्रिप्टो मार्केट के अंदर, बिटकॉइन के अंदर हम देखेंगे तो मार्केट में कुछ ही टाइम के अंदर अंदर मार्केट बड़ा बड़ा मूवमेंट लेता हुआ हमें नज़र में आ रहा है। बिटकॉइन के अंदर दिन में हमने देखा एक आध घंटे के अंदर अंदर बिटकॉइन के अंदर एक करेक्शन लगा था, बीच में आप देख रहे हैं 47,000 डॉलर से सीधा सीधा बिटकॉइन के अंदर करेक्शन आया 45,000 डॉलर, मतलब कि 2000 डॉलर का इमीडिएटली करेक्शन, और उसके बाद रिकवरी भी हमें इमीडिएटली देखने को मिला। तो मार्केट के अंदर ऐसा क्यों हो रहा है? तो मार्केट के अंदर अमेरिका की तरफ से जो एसईसी के नए नए बयान आ रहे, वो बयान के आधार के ऊपर मार्केट मूवमेंट ले रहा है। मैं यहाँ पर ये भी कह सकता हूँ कि ये जो मार्केट में वोलेटिलिटी दिखी ये एक ट्रेलर था, मतलब ये भी हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर बहुत बड़ा वोलेटिलिटी हमें देखने को मिले जिन टाइम के अंदर ईटीएफ का निर्णय आए, मतलब कि पूरा हम नज़दीक जा चुके हैं। आने वाला 24 से 48 घंटा है जो कि थोड़ा क्रिटिकल हो सकते हैं, यहाँ पे हमें केयरफुल भी रहना होगा। मार्केट के अंदर वोलेटिलिटी के मामले के अंदर हमें बिल्कुल केयरफुल रहना पड़ेगा, क्योंकि आज के दिन भी एसईसी के चेयरमैन ने कुछ बयान दिए हैं, उसके बारे में मैं कुछ बात करता हूँ। एसईसी के चेयरमैन मतलब कि गेरी जी, इसे मैं भी सभी लोग जानते हैं और नहीं जानते उसको मैं बताना चाहूँगा। ये अमेरिका का जो एसएससी है, जैसे हमारे इंडिया के अंदर सेबी डिपार्टमेंट आता है, उसी तरीके से अमेरिका के अंदर आता है एसईसी, उसके चेयरमैन है गेरी जी, इसका नेम है। अब यहाँ पे आज के दिन गेरी जी ने अगेन एक ट्वीट के माध्यम से हमें एक मैसेज देने की कोशिश की है कि क्रिप्टो एसेट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना रिस्की हो सकता है, बट दूसरी लाइन के अंदर यहाँ पर उसने ये भी लिख के बताया है कि क्रिप्टो एसेट है वो सिक्योरिटीज़ है, मतलब कि यहाँ पर कुछ एसेट है। आपको भी पता है कि अमेरिका ने बार बार बताया है और हमें भी पता है कि क्रिप्टो एसेट मैक्सिमम है वो सिक्योरिटीज़ है। तो यहाँ पे गेरी जी ने बताया कि क्रिप्टो एसेट सिक्योरिटीज़ है, बट उसने ये भी बताया है कि क्रिप्टो जो चीज़ है वो एक नई Opportunity हो सकती है। अब देखिए यहाँ पर इसने दोनों साइड बता दिया कि क्रिप्टो एसेट रिस्की है, सिक्योरिटीज़ भी है, बट ये एक नई Opportunity है। इस बार कुछ मज़ा आया क्योंकि गेरी जी अभी तक देखेंगे उतना पॉजिटिव क्लियर कट कभी नहीं बोले। अब यहाँ पे देखिए न्यू Opportunity, ये वर्ड सुन के काफ़ी अच्छा लगता है कि कहीं गवर्नमेंट थोड़ा सपोर्ट भी कर रही है। ये सारा का सारा चीज़ें पढ़ने के बाद लगता है कि ईटीएफ अप्रूव होने से पहले ये लोग disclaimer दे रहे हैं, क्योंकि ये पहले ये बता रहे हैं रिटेल इन्वेस्टर को कि क्रिप्टो एसेट के अंदर बहुत ज़्यादा रिस्क है। एसेट के अंदर काफ़ी सारे एसेट है वो सिक्योरिटीज़ हैं, कह नहीं सकते कि कौन सा प्रोजेक्ट क्या करे।
ऐसा भी नहीं कि सभी प्रोजेक्ट बुरे हैं, यहाँ पर इसका कहने का साफ साफ वही मतलब निकलता है। अपॉर्चुनिटीज इसलिए बताया क्योंकि क्रिप्टो एसेट एक नया उतना अच्छा ट्रेंड है। आप देख रहे हैं कि हमारे लिए तो अपॉर्चुनिटी है, उसमें साथ साथ में स्कैम भी है, ज़्यादा स्कैम हो रहा है, थोड़ा जो प्रोजेक्ट है वो अच्छे हैं। तो बात यहाँ पर दोनों है, सही भी है गलत भी है। यहाँ पर ये वाला मैसेज है। बाकी और इसने डिटेल में लिखा है, ये उसी का आर्टिकल है, यहाँ पर एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट है, उसी का आर्टिकल है। उसने बताया कि क्या Cryptocurrency खरीदना चाहिए या फिर टोकन खरीदना चाहिए। यहाँ पर इसने बता दिया है कि आपको मतलब नए Cryptocurrencies खरीदने चाहिए या टोकन खरीदने चाहिए। आपको समझ में नहीं आया। और ये बिटकॉइन का यहाँ पर सिंबल दिया गया है और पूरा डिटेल में बताया है, बिटकॉइन एसेट के बारे में बताया है, कितना कितना रिस्क है वो बताया है, पूरा का पूरा लिखा गया है। मतलब कि मैक्सिमम अवेयर किया है लोगों को कि यहाँ पे बिटकॉइन के अंदर, Crypto के अंदर कितना कितना रिस्क है, किस तरीके से लोगों के साथ स्कैम होता है, कैसे धोखा होता है, इस तरीके से डिटेल में बताया है। उसी के साथ साथ उसने एसेट कहने की कोशिश की है कि ये डिजिटल एसेट है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। इसके अंदर अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं और रिस्क भी इन्वॉल्व है। 90% यहाँ पर रिस्क है, 10% अपॉर्चुनिटीज़ है, इसे आपको मान के यहाँ पे लेना है। अब आपको क्या लगता है कि क्या गैरी जेंसलर ने यहाँ पर हमें disclaimer देने की कोशिश की है, और या तो क्या उसने ये मैसेज दिखाने की कोशिश की है कि ये सिक्योरिटीज़ हैं, इसे हम इतनी आसानी से हम अप्रूव नहीं करेंगे। बट यहाँ पर एक वर्ड से लगता है अपॉर्चुनिटीज़ बताया है, मैं भी गैरी जी आज नहीं तो कल ये ई टी एफ अप्रूव होगा, यहाँ पर ज़्यादा कंफर्मेशन मिल रहा है। बाकी आपको जो भी लगता है वो कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं।